हेलो स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है निर्देशांक ज्यामिति और इसकी एक्सरसाइज 7.2 का जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अपनी बुक से एक बार ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ आप पढ़ लें और ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है। ठीक है, क्या कहा है इसको एक बार समझ लेते हैं। इसमें आपसे कहा है कि आपके पास दो बिंदु हैं, कौन कौन से? एक तो माइनस थ्री कॉमा टेन है और दूसरा बिंदु है सिक्स कॉमा माइनस एट। तो इसको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ एक लाइन खींचकर। ये रहा एक बिंदु यहाँ पर और दूसरा बिंदु यहाँ है। ये जो बिंदु है ये है माइनस थ्री कॉमा टेन और ये वाला जो बिंदु है ये है सिक्स कॉमा माइनस एट। तो कहा है कि इन दोनों को जोड़ने से बना एक रेखाखंड। तो ये बिंदु और ये बिंदु को मैंने ये जोड़ दिया, तो अभी मेरे पास ये जो दिख रहा है ना, इसका नाम ए रख लेते हैं, इसका नाम बी। तो ये ए बी क्या है, एक रेखाखंड है। इन दोनों बिंदुओं को जोड़ने से जो रेखाखंड बना है उसको ये बिंदु कुछ कर रहा है, क्या कर रहा है, एक अनुपात में विभाजित कर रहा है। इसका क्या मतलब है? तो पहले तो आपको ये बिंदु दिखाना पड़ेगा जो विभाजित कर रहा है। तो ये बिंदु यहाँ पर कहीं पर हो सकता है, तो मैंने इसको यहाँ दिखा दिया और ये है माइनस वन कॉमा सिक्स। अब बच्चों यहाँ पर अनुपात की बात की गई तो इसका क्या मतलब है? क्वेश्चन में तुम्हें ये और ये नहीं दे रखे हैं, इसकी लंबाई कितनी है, इसकी लंबाई कितनी है, या यूँ कहें इन दोनों के बीच का अनुपात नहीं दे रखा। तो इसीलिए इस तरह के प्रश्न में जब आपसे अनुपात पूछा जाता है, अनुपात पूछने का मतलब वो ये लंबाई और ये लंबाई की मांग कर रहे हैं कि ये लंबाई कितनी है, ये लंबाई कितनी है। तो ऐसी स्थिति में जब भी क्वेश्चन में कहें कि किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, तो आपको इस, इस वाले को हमेशा क्या ले लें, के, इसको के ले लें, और ये जो हिस्सा है इसको हमेशा आप क्या ले लें, वन। इससे आपको सॉल्व करने में बहुत आसानी होगी, आपका आंसर भी आसानी से निकल आएगा। इस वाले हिस्से को हम क्या ले लेते हैं, के, और इस वाले हिस्से को क्या ले लेते हैं, वन। ठीक हो गया। तो अब अगर हम विभाजन सूत्र लगाएंगे तो उसमें इसको तो हम बोलेंगे एक्स वन वाई वन, इसको हम बोलेंगे बच्चों एक्स टू वाई टू, ये हमारे पास क्या होता है एक्स वाई, इसको हम क्या बोलते हैं एम, और इसको हम क्या बोलते हैं एन। तो पहले आपको विभाजन सूत्र पता होना चाहिए, तभी आप ये सारी चीज़ें यहाँ पर समझ पाएंगे। तो आपको डायग्राम दिख गया होगा। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको सिर्फ अनुपात निकालना है, यहाँ के अकॉर्डिंग मतलब आपको के निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, बहुत आसान है। अब आपको विभाजन सूत्र पता है, विभाजन सूत्र में x और y दोनों के फॉर्मूले हैं, पर यहाँ पर आपको दोनों फॉर्मूले लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। X क्या है हमारे पास बच्चों, वो है m x two n x one over क्या होता है बच्चों, m प्लस एन।
अब यहाँ पर आप सब कुछ डायग्राम में सब ढूंढ लें, सब मिल जाएगा। देखो x कितना है, माइनस वन, तो इसकी जगह माइनस वन रख लेते हैं। M कितना है बच्चों, k है, बीच में यहाँ मल्टीप्लाई है। एक्स टू कितना है बच्चों, सिक्स है, प्लस एन कितना है बच्चों, वन है, और एक्स वन कितना है हमारे पास, माइनस थ्री, और नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा, एम प्लस एन में आएगा के प्लस वन, तो ये आ जाएगा के प्लस वन। ठीक हो गया। अब इसको सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, देखो माइनस वन अभी के लिए ऐसे ही रहने देता हूँ, ये सिक्स के हो जाएगा, वन को माइनस थ्री से करोगे तो माइनस थ्री होगा, और नीचे हमारे पास क्या है, के प्लस वन है। आगे सॉल्व करना है तो मैं इसकी जगह क्या लगा लेता हूँ, वन लगा देता हूँ। ठीक है, उससे कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। अब हमें क्या करना है बच्चों, क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो ये जो के प्लस वन है ये किससे मल्टीप्लाई होगा, माइनस वन से। अब माइनस वन जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेगा बच्चों तो दोनों से ही मल्टीप्लाई होगा। तो पहले माइनस वन को के से करोगे तो ये हो जाएगा माइनस के, फिर माइनस वन को प्लस वन से करोगे तो हो जाएगा माइनस वन, फिर इक्वल टू है। अभी जो वन है अगर इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो यही दोनों वापस आ जाएंगे, तो हो जाएगा सिक्स के माइनस थ्री। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, ये के दिख रहा है, ये के दिख रहा है, तो के के को एक तरफ ले आते हैं, बाएं तरफ लेके आते हैं, यहाँ लेके आ जाते हैं। इस ये के पहले से यहाँ है तो इस सिक्स के को यहाँ ले आते हैं, इस माइनस वन को यहाँ फेंक देते हैं। तो हमारे पास यहाँ माइनस सिक्स के माइनस के पहले से है, ये प्लस सिक्स के है, यहाँ आएगा तो माइनस सिक्स के हो जाएगा, इक्वल टू ये माइनस थ्री है आपके पास, और ये माइनस वन जब यहाँ आएगा तो ये हमारे पास हो जाएगा plus one. Minus के माइनस सिक्स के होता है बच्चों minus seven k equal to minus three plus one कितना होता है आपके पास, माइनस टू। अब ये देखिए ये माइनस और ये माइनस तो कट जाएंगे, और जो सेवन है अगले स्टेप में नीचे चला जाएगा, तो के की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, टू ओवर सेवन आ गई। तो हमें इस तरीके से बच्चों ये के का मान यहाँ पता लग गया, और हमें के का मान ही निकालना था, है ना। तो क्योंकि ये के और वन है तो आपको अनुपात निकालना है, अनुपात को लिखते हैं एम ओवर एन, है ना। नहीं भी लिखोगे चलेगा, एग्जाम के लिए यहीं तक ठीक है, पर मैं वैसे समझा रहा हूँ कि आप इस बिंदु ने इस पूरे रेखाखंड को कैसे अनुपात में विभाजित किया था। एक ये हिस्सा था, एक ये हिस्सा, इस हिस्से को कहते हैं एम, इस हिस्से को क्या कहते हैं एन। अब एम हमने क्या माना के, और एन हमने क्या मान लिया था वन।
तो के हमने कितना निकाला बच्चों? टू ओवर सेवन और नीचे क्या है हमारे पास? वन। तो अगर मैं वन नहीं लगाता हूँ तो इससे खाली क्या बचेगा? टू ओवर सेवन। इसका मतलब है m जो है वो टू के बराबर है और n जो है वो सेवन के बराबर है। इसका मतलब है ये हमारे पास दूरी टू है और ये हमारे पास कितना है? सेवन है। इतना वैसे एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप सिर्फ एग्जाम में यहीं तक करोगे। और इस तरीके से बच्चों ये वाला क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है।